आज की वीडियो में हम आपको महा फलाक्स डी आई डॉप के बारे में जानकारी देंगे इस वीडियो में जानेंगे कि इस डॉप का इस्तिमाल किन किन समझ्याओं में किया जाता है इसको कितनी मात्रा में इस्तिमाल करना चाहिए इसके डोस के बारे में इसकी market price कितनी है इसके composition, side effect इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे तो वीडियो को पूरी देखें थाकि आपको महा फलाक्स D.I.Drop के बारे में पूरी तरह से जानकारी मिल सके तो महा फलाक्स D.I.Drop इसके market price की बात करें तो 105 सुपह इसकी market price है और ये 5 ml की packing में आता है इसकी जो market price है समय के साथ साथ कम्या जादे हो सकती है और इसके company की बात करें तो इसको mankind pharma limited company के द्वारा बनाये जाता है तो इसमें मौक्सी फलाक्स असीन और डेक्सा में थासोन होता है और आईए जान लेते हैं माप्लक्स D.I.Drop के usage के बारे में इसका इस्तिमाल किन-किन समचाव में किया जाता है तो यह एक antibiotic drop है इसका इस्तिमाल आखों में bacterial infection को ठीक करने के लिए किया जाता है आखे लाल हो गई हो, आखों में खुली हो रही हो, यह आखों में जलन मसूस हो रहा हो इसके अलाम आखों से पानी आ रहा हो, आखों से चिपशिपा पधार्थ निकल ला हो यह आखों की पल के आपस में सट जाती हो, यह आखों में दर्द या सूजन हो तो इन चब को ठीक करने के लिए इसका इस्तिमाल किया जाता है तो बहुत ही बहतीन ये आईडाप है जो कि आखों में bacterial infection को ठीक करता है बहुत ही बहतीन result है इस आईडाप का तो आए जान लेते हैं इसके dose के बारे में इसको कितनी मातरा में इस्तिमाल करना चाहिए तो इस आईडाप को एक एक बूद दिन में तिन टाइम डालना चाहिए और कुछ साधानियों की बात करें तो इस आईडाप को खोलने के बाद एक महीने के अंदर ही इस्तिमाल करें एक मेने के बाद इसका इस्तिमाल नो करें और इस आईडाप के नोजल को हांतों से बार-बार नचुएं इससे infection का खत्रा रहता है महाफलक्स डी आईडाप को लेने से पहले अपने डाक्टर से परामर्स ज़रूर लेना चाहिए तब इसका इस्तिमाल करना चाहिए और आये जान लेते हैं इसके side effect के बारे में इस आईडाप के क्या side effect हो सकते हैं तो वैसे तो ये बहुत ही बहतीन eye drop है इसके result बहुत ही अच्छे हैं लेकिन अगर इसमें मुझूद content से किसी को allergy है तो कुछ problem हो सकते हैं आखों में खुजली हो सकती है जलन मसूस हो सकता है आखे लाल हो सकती है तो ये सब इसके side effect हैं जो कि किसी किसी को हो सकते हैं सभी को नहीं होते हैं अगर ऐसी कोई समस्या होती है तो इसको डालना बंद करके अपने डाक्टर से संपर कर लें तो ये थी हमारी आज की जानकारी माफलक्स डी आई डॉप के बारे में वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करें सेयर करें और हमारे चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें